अचलो हेलो फ्रेंड्स प्रिवेस टुट्रियल में हमने देखा form का इंट्रोडक्शन तो अब हम form में फर्स्ट टेक्स बॉक्स से स्टार्ट करते हैं जो यूजर को input करने के लिए space देता है तो उसकी syntax क्या रहेगी तो syntax ये रहेगी कि input tag में type is equal to text जब हम input tag का use करेंगे तो हमें form के जो elements से वो use करने के लिए हमें elements हम use कर सकते हैं means कि input tag लिखने से हम जो अंदर के elements से वो use कर सकते हैं तो input type is equal to text लिखने से हमें text box output में नज़र आएगा तो हम practically देखते हैं first हम एक notepad file बना देते हैं HTML file इसको save करते हैं form.attml save कर देते हैं अब क्या करना है यहाँ पर HTML का structure लिखना है पहले उसके बाद HTML के बाद head section head section के बाद body section body section over अब क्या करना है हमें text box लाना है तो यहाँ पर text box के लिए मैंने बोला कि input tag use होगा तो input type अब यहाँ पर एक चीज़ देखिए आप कि HTML जो है case sensitive language नहीं है means कि हम उसको capital में भी लग सकते हैं syntax को और small में भी ले सकते हैं हम यहाँ पर small में लिखेंगे सब कुछ अगर आपको capital यूज करना हो तो आप कर सकते हो input type is equal to text इतना लिखने से हमें text field मिल जाएगी अब इस file को हम run करते हैं open with firefox firefox में run करने के बाद यहाँ पर हमें text box मिल रहा है जिसमें हम लिख सकते हैं जो भी आपको value लिखनी हो वो इस तरह से हम text box हमारे HTML page में so करवा सकते हैं तो next tutorial में हम दूसरी field देखेंगे text area text area field देखेंगे और मैं आपको difference बताऊंगा की text box और text area में difference क्या है thank you for watching this video